विल्कम बैक दोस्तों आप देख रहे हैं टेकनो अपलिफ्ट तो गाइस बहुत टाइम आपको विंडोस 10 और 11 में एक ब्लू स्क्रीन देखने को मिलती है जहां पर यह कहता है रिकावरी दा पीसी और डिवाइस नीड टू बे रिपेर्ड अब यहां भी आपको अलग- करे रिजन हो सकते हैं तो अगिन हम रिजन की बात नहीं करेंगे हम बात करेंगे सलुशन की वह यहां आपसे चार सलुशन शेयर करूंगा जो बहुत ही एफेक्टिव सलुशन है और अगर इनको आपने प्रॉपरली अपलाई कर लिया तो बाइद आप इस वीडियो आपको कि USB है hard disk है तो उसको यहां पे आप unplug करिए उसको यहां से हटाइए हटाने के बाद दुबारा से सिस्टम को restart कराइए और चेक करिए कि यहां पर आपका resolve होता है कि नहीं होता है अगर इसे यहां पर issue resolve नहीं होता है तो चलिए हम देखते हैं कि next तीन सलुशन क्या है जो करना है आपको यहाँ पे blue screen में सबसे नीचे एक option मिलता है प्रेस एफ एट फॉर स्टार्ट अप सेटिंग यहाँ प्रेस करी अपनी कीबूर्ड से और यहाँ पे स्टार्ट अप सेडिंग ओपन होगी लेकिन majority of the पीपल का यह F8 वाला option अभी फिलाल के लिए काम नहीं करेगा तो अगर यह option काम नहीं करता है तो आपको स्टार्ट अप सेडिंग में आने के लिए क्या करना है अपने PC और laptop को forcefully shutdown करना है तीन बार तो कैसे करेंगे आप पहले अपने power button को press and hold करके रखे जैसे shutdown हो जाए दु तीन बार apply करना है और तीन बार apply करने के बाद finally आपके पास यहाँ पे startup setting वाला page open होगा और यहाँ पे आपसे कहेगा choose an option तो यहाँ पे आपको पहले troubleshoot वाले option पे click करना है फिर advanced option पे और फिर यहाँ पे आपको मिलेगा command prompt command prompt जैसे open होता है तो यहाँ पे आपको कुछ command run करानी है जो fix करेगी हमारी ufi partition को और किसी भी तरह की corrupted boot file को तो यह सारी command आपको description में मिल जाएंगी आप चाहो तो one by one copy paste करा सकते हैं और चाहे तो आप यहाँ पे manually भी type कर सकते हैं तो सबसे पहली हमारी यहाँ पे जो command होगी वो होगी boot rec space forward slash fix mbr एंडर कराएं नेक्स्ट कमांड होगी boot sct space forward slash nt60 space sys एंडर कराएं थर्ड कमांड होगी हमारी यहाँ पे boot rec space forward slash fix boot एंडर कराएं और last command जो हमारी यहाँ पे होगी वो होगी boot rec space forward slash rebuild bcd एंडर कराएं और जैसे ही यहाँ पे यहाँ पे command complete होगी तो आपको message आएगा the operation completed successfully जैसे ही आपको यह देखने को मिलता है यहाँ से आप exit करिए PC को यहाँ पे shutdown कराके दुबारा से restart कराएं और चेक क्या आपका issue यहाँ पे resolve हुआ है या नहीं हुआ है आप मेरे से कई लोगों का issue यहाँ पे resolve हो जाएगा और आपको normal यहाँ पे screen देखने को मिलेगी login वाली लेकिन अगर आपके लिए यह method भी काम नहीं करता है तो हम move करेंगे third method में जहाँ पे हमें एक bootable USB create करनी होगी Windows 10 या Windows 11 की जो भी आप यहाँ पे use कर रहे है आप bootable USB बनाने के लिए आपको किसी अधर laptop या PC की जरूवत पड़ेगी अगर आपके पास कोई अधर laptop PC नहीं है तो आप अपने mobile से भी इसको बना सकते हैं जिसके लिए मैंने अलड़ी एक वीडियो बनाया है आप उस वीडियो की होनी चाहिए और जैसे आप connect करा लेते हैं उसके बाद आप अपना कोई भी browser open करिए और यहाँ पे search करिए Windows 10 ISO download या Windows 11 ISO download और जैसे यहाँ पे page open होगा तो थोड़ा से नीचे आने पर आपको मिलेगा create Windows 11 installation media क्योंकि मेरा यहाँ यहाँ पे Windows 11 है तो मैं आपको Windows 11 का ही दिख करना है और जैसे यहाँ पर आपके downloading start हुजाती है और download हुजाता है तो इस पर आपको यहाँ पर click करना है । क्लिक करते ही यहाँ पर आपको Windows 11 का setup page देखने को मिलेगा यहाँ पर नेक्स पर click कराईए फिर यहाँ पर scroll down करिए और except पर click करिए और यहाँ पर जो भी language edition आपक पर बोलेगा कि आपकी जो USB flash drive है वो selected है की नहीं है अगर नहीं है तो यहाँ पर आपको बताएगा कि we can't find a USB flash drive अगर same message आता है तो आप अपनी USB को properly connect कराईए और उसके बाद यहाँ पर refresh drive list पे क्लिक करिए जैसी detect हो जाएगी तो यहाँ पर आपको शोग करेगा और यहाँ पर make sure करके रखी कि आप एक ही drive को यहाँ पर connect कराईए ताकि आपकी कोई other drive यहाँ पर बूटेबल ना बन जाए जैसे आप यहाँ पर connect करा लेते हैं यहाँ पर next पे क्लिक करिए और यहाँ पर देखिए installation और downloading स्टार्ट हो जाएगी अब यहाँ पर थोड़ा से टाइम लेगा प्रबेबली आप 15 से 20 मिनिट या ज्यादा भी ले सकता है तो आप यहाँ पर wait करिए और जैसे यह complete हो जाएगा तो आपके पास एक message आएगा your USB flash drive is ready तो मारी यह bootable USB तयार हो गई है अब यहाँ पर फिनिश पर क्लिक करिए और यहाँ से अपनी pen drive को unplug करिए और अब जाके उस device में connect कराएगे जहाँ पर आपको problem है जहाँ पर आपको blue screen का error आ रहा है और जैसे यह आप वहाँ पर connect करा लेते हैं अब अपने system को आपको restart कराना है bios mode में ताके हम यहाँ पर boot priority को change कर सकें और next time हमारा computer boot हो सकें इस bootable USB से clear तो उसके लिए depending जो भी आपका motherboard है manufacturer है आप different bios की को use कर सकते हैं like f2 है escape है delete है f12 है तो आप जैसी bios में आ जाएंगे तो आपको boot priority order यहाँ पर change करना है और top पर यहाँ पर यहाँ पर USB जो आपने bootable बन यहाँ पर मेरे USB device मुझे show कर रही है तो इसको मैं यहाँ पर select कर लूँगा और select करा के जैसे यहाँ पर enter करेंगे तो अब हमारा system यहाँ पर start होगा windows के installation से और जैसे यहाँ पर windows setup का page देखने को मिलता है इसे यहाँ पर आप close कर दीजे close करिए उसके बाद यहाँ से अपनी issue resolve नहीं होता है तो हम move करेंगे method 4 पे जो कि हमारा last method होगा और इसमें हम यहाँ पर reinstall करेंगे windows 11 को या windows 10 को लेकिन यहाँ पर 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 अपना data यहाँ पर lose नहीं करेंगे और हम यहाँ पर overwrite करेंगे windows को तो उसके लिए आपको क्या करना है दुबारा से आप अपने pen calculation आपका start होगा यहाँ पर आप से product की पूछेगा तो अगर आपके पास product की है तो आप enter करा दिजे और नहीं तो I don't have a product की पर क्लिक करें automatically यह आपका detect कर लेगा यहाँ पर जो भी आप addition लेना चाहते हो आप addition चूस करो try करो जो addition आपका last time था उसी addition को select करो next पर click करो next करो य अब यहाँ पर सबसे important part है जो आपको बहुत carefully समझना है अब यहाँ पर आपको सारे आपके drive partition के साथ show करेगी तो यहाँ पर आपको वो partition देखनी है जहाँ पर आपकी last time windows installed थी ठीक है तो आपको primary के नाम से देखीगी plus आप उसका जो size है उससे भी यहाँ पर पहचान सकते ह कि कौन सी आपकी यहाँ पर primary drive है जहाँ पर आपका windows installed था जैसी आपको वो मिल जाती है उसी partition को यहाँ पर आपको select करना है इसको यहाँ पर delete यह format कुछ भी नहीं करना है बस उसको यहाँ पर आप select कर लीजे और उसके बाद यहाँ पर next पर click करिए और देखें यहाँ पर आ याँ विंडोस की file होंगी वो आपका एक नए folder में move हो जाएंगी जिसको माराम से access करके data ले सकते हैं यहाँ पर ओके पर click कराईए और next पर click कराईए और installation यहाँ पर start हो जाएगा अब यह थोड़ा से time लेगा तो यहाँ पर आप आराम से windows को install कराईए और जैसे यहाँ पर अपने पुरानी file को access करना है clear तो यहाँ पर आपका issue भी resolve हो जाएगा और आप अपने पुरानी file को भी access कर पाएंगे ठीक है तो हमारी windows यहाँ पे reinstall हो गई है आप जैसे reinstall हो जाती है तो आपको file explorer को open करना है और left in menu option में आपको choose करना है this PC फिर local disk C में जाएगे और यहा यहाँ पर डबल क्लिक करिए और यहाँ पर users वाले पर क्लिक करिए और जो भी आपका user account है उसको यहाँ पर select करिए आप जैसी इसको open करेंगे तो देखिए यहाँ पर आपका desktop, download, pictures, videos, जो भी आपका data था C drive में वो सारा यहाँ पर आपको show करेगा आप इन सब का यहाँ पर सकते हैं, recovery, your PC or device need to be repaired को यहाँ पर fix कर सकते हैं, तो that's all guys, hopefully, यह चारो solution में से कोई ने कोई solution आपके लिए जरूर काम करेगा, मुझे comment section में जरूर बताइएगा कि कौन सा method आपके यहाँ पर काम किया, और वीडियो आपके लिए useful रहा हो, तो please वीडियो को like और subscribe करिएगा, और हम इलेंगे नेक्स वीडियो बे, बाबाई